तो जी स्वागत है fundamental analysis की एक और वीडियो में। आज के वीडियो में मैं बात करूंगा zomato के fundamental analysis के बारे में। ऑलरेडी चैनल पर एक फंडामेंटल का एनालिसिस सीरीज स्टार्ट है, जहां पर काफ़ी सारे स्टॉक्स का fundamental analysis मैं कर चुका हूं। तो अगर आपको भी किसी एक स्टॉक का डेडिकेटेड fundamental analysis वीडियो चाहिए तो कमेंट में आप मुझे बता सकते हैं। अब अगर बात करें zomato की, तो zomato आपको पता है एक फूड डिलीवरी कंपनी देखने को मिलती है। हालांकि इनके खुद के कोई ऐसे प्रोडक्ट नहीं है जिसको हम मार्केट में देख पाएं, सिर्फ ये एक तरीके का मीडिएटर है और एक ई कॉमर्स की वेबसाइट कह सकते हो या ई कॉमर्स एप्लीकेशन है जो आपको यहाँ पर एक सर्विस प्रोवाइड करती है। शेयर प्राइस की बात करें तो पैंसठ से सत्तर रुपए के बीच में देखने को मिलता है करंटली। जिस समय आप वीडियो देख रहे हो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे प्राइस हो सकता है। मार्केट कैप की अगर बात की जाए तो लगभग पचपन हजार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिलता है। स्टॉक काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट हुआ है। जिस समय लिस्टिंग हुई थी उसके बाद एक अच्छी रैली आई, उसके बाद वापस से एक बहुत ज़बरदस्त करेक्शन आया और काफ़ी बुरी तरीके से पिटता हुआ नजर आया, बट वापस उसके बाद फिर से इस स्टॉक ने रिकवरी ली और अभी एक फिक्स रेंज बॉन्ड में घूमता हुआ नजर आता है। अब अगर कंपनी के ओवरव्यू की बात करें तो zomato जो है एक इंडियन मल्टीनेशनल रेस्टोरेंट एग्रीगेटर या फिर फूड डिलीवरी कंपनी देखने को मिलती है, जो फाउंड की गई थी मिस्टर दीपिंदर अग्रवाल एंड पंकज चड्डा जी के द्वारा सन 2008 में। करंटली अगर हम बात करें तो ये ऑपरेट करते हैं दस हज़ार से ज़्यादा सिटीज़ में और टोटल 25 कंट्रीज में, including US, India, Australia, Brazil, New Zealand, Singapore and the United State. तो कह सकते हो कि काफ़ी बड़ा ग्लोबली business देखने को मिलता है और काफ़ी अच्छे खासे ऑपरेशंस भी इनके चलते हैं। अभी अगर हम बात करें तो zomato फिलहाल के दिनों में फोकस करता हुआ नजर आता है ऑनलाइन फूड डिलीवरी पर, उसके अलावा रेस्टोरेंट रिजर्वेशन पे, लॉयल्टी प्रोग्राम पे एंड कंसल्टेंट सर्विस। उसके अलावा काफ़ी सारी और भी चीज़ें हैं जिन पर ये काम करता हुआ नज़र आ रहा है। क्योंकि यहाँ पे अगर आप जानते हो zomato को अच्छे से तो आपने देखा होगा zomato की एप्लीकेशन जब हम यूज़ करते हैं तो उसमें मेंबरशिप्स के भी प्लान होते हैं और लॉयल्टी प्रोग्राम भी होते हैं जहाँ पर हमको डिस्काउंट भी देखने को मिलता है या फिर मेंबर हैं अगर हम तो ऑफर्स भी स्पेशली कुछ अलग से देखने को मिलते हैं। अब अगर बात करें 2010 से 2013 के बीच में तो zomato ने लगभग 16.7 मिलियन डॉलर का फंड रेज किया था इन्फो एज इंडिया। इस कंपनी को भी आप अच्छे से जानते होंगे, जहां पर लगभग इन्होंने 57.9% स्टेक zomato में खरीदा था 16.7 मिलियन डॉलर के बदले। तो इन्फो एज को अगर आप कहो तो एक बहुत अच्छा खासा स्टेक होल्डर नजर आता है zomato के अंदर। और अगर यहाँ पे zomato अच्छा से बूम करता हुआ नजर आए तो आपको इन्फो एज में भी काफ़ी तेजी देखने को मिलेगी। अब यहाँ अगर हम Share Holding Pattern की बात करें तो हो सकता है Share Holding Pattern आपको थोड़ा सा अटपटा लगे, बट मैं उसको थोड़ा सा डिफाइन करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले पब्लिक की अगर होल्डिंग देखें तो 86.51%, एफ I Is की होल्डिंग देखें तो 10.16%, डी I Is की अगर बात करें 3.33%, प्रमोटर की होल्डिंग जीरो, अदर पार्टीज जीरो। तो प्रमोटर की होल्डिंग जीरो क्यों है? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इन्फो एज ने अच्छा खासा स्टेक लिया हुआ है, लगभग 58% स्टेक इन्फो एज के पास है, तो वो पब्लिक कैटेगरी में है। अब जो यहाँ पर कंपनी के खुद सीईओ हैं, फाउंडर हैं, उन्होंने भी जो भी स्टेक लिया हुआ है वो पब्लिक कैटेगरी में यानी इंडिविजुअल कैटेगरी के थ्रू लिया हुआ है और वो पब्लिक कैटेगरी में आपको देखने को मिलेगा, जिस वजह से प्रमोटर होल्डिंग जीरो नजर आती है। यही कहानी कुछ पेटीएम में भी आपको देखने को मिलती है। पेटीएम का भी सेम इसी तरीके का Share Holding Pattern देखने को मिलता है, जहां पे पब्लिक के या एफ आई आई या डी I I के पास काफी अच्छा स्टेक है, प्रमोटर्स का नहीं नजर आता। जब आप उनको डिटेल में चेक करोगे पब्लिक एफ आई आई या डी I I, तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा बड़ी पार्टीज ने भी लिया हुआ है और जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने इंडिविजुअली वहां पे खरीदा हुआ है। अब कंपनी की अगर स्ट्रेंथ की बात करें तो यहाँ पर कंपनी अच्छा खासा रेवेन्यू शो करती है और पिछले तीन सालों में लगभग छियासठ परसेंट से ज़्यादा का रेवेन्यू ग्रोथ यहाँ नज़र आता है। कंपनी वर्चुअली डेट फ्री देखने को मिलती है और कंपनी का अच्छा खासा एफिशिएंट कैश कन्वर्जन साइकिल भी है जो लगभग 27.31 डेज का यहाँ देखने को मिलता है। उसके अलावा कंपनी यहाँ पर अच्छी खासी हेल्दी लिक्विडिटी पोजीशन भी बना के बैठी हुई है, जिसकी करंट रेशियो देखने को मिलती है 8.42 की। अगर कंपनी की स्ट्रेंथ है तो जाहिर सी बात है कुछ वीकनेस भी होंगे, जिसे हम Limitations कहते हैं। तो Limitations की अगर बात की जाए तो यहाँ पर प्रॉफिट ग्रोथ काफी बुरी तरीके से पिटता हुआ नजर आ रहा है। पिछले तीन सालों में लगभग ये हमको 31% से ज्यादा कम होता हुआ देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करें आरओई की तो पिछले तीन सालों में कंपनी की आरओई लगभग 80% तक कम हुई है। वहीं अगर हम बात करें आरओसीई की तो आरओसीई भी पिछले तीन सालों में लगभग 65% तक कम होती हुई नजर आई है। अब अगर कंपनी के नेगेटिव कैश फ्लो की बात करें तो ये ऑपरेशन से लगभग नेगेटिव 316 पर देखने को मिलता है, जो एक थोड़ा सा बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं ऑब्जेक्शनल देखने को मिलता है। और अगर कंपनी का हम एबिटा मार्जिन की बात करें तो वो भी लो देखने को मिलता है, जो नेगेटिव में 70.49% का पिछले पाँच सालों का यहाँ नजर आता है। तो ये काफ़ी सारी गिरावट क्यों हुई है? आपको पता होगा कोविड में अच्छे अच्छे business जो हैं वो उखड़ते हुए नजर आए थे, जमीन से उखड़कर बिल्कुल ख़त्म हो गए। वहीं अगर हम अभी भी देखें zomato जमा हुआ है और अच्छी खासी मार्केट में इसने पकड़ बनाई हुई है। ये जो आपको वीकनेस दिख रही है ये तो आने वाले दो साल तीन सालों में रिकवर हो जाएंगी, बट जो बिजनेसेस गिरे हैं, बुरी तरीके से पिटे थे, उनको रिकवर होने में भी अभी टाइम लगेगा। तो इसलिए जो Limitations नज़र आ रही हैं यहाँ आपको, ये सिर्फ टेम्परेरी हैं, ये एक साल दो साल तीन साल के लिए हैं। यहाँ पर R O E R O C improve होती हुई नज़र आ जाएगी। जो कैश फ्लो का यहाँ पर ऑपरेशन से नज़र आता है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा ठीक ठाक, और एबिटा मार्जिन भी इम्प्रूव होता हुआ नज़र आ जाएगा। तो अगर आपने स्टॉक खरीदा हुआ है तो ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। Price Chart की अगर बात करें तो आपको पता है लगभग सितंबर में स्टॉक लिस्ट हुआ था 2021 में, जो मैंने बताया कि इस लिस्टिंग के बाद अच्छी तेजी और उसके बाद कॉन्टिन्यूसली फॉल। ऑलमोस्ट अगर आप चेक करोगे तो ये अभी भी 45 या 46% के आसपास जो इसका बावन वीक हाई है उससे नीचे ही ट्रेड कर रहा है। अच्छी खासी लिस्टिंग गेन दिए थे, लिस्टिंग गेन के बाद एक अच्छी तेजी पकड़ी, बट वहां से जो फॉल हुआ उस फॉल में ये भी ध्वस्त हो गया। और जो बड़े-बड़े दिग्गज थे जिन्होंने लो लेवल के टारगेट दिए थे वो टारगेट इसने हिट किए, बट वहां से अब ऊपर के लेवल भी पकड़े हैं। तो जिस समय आप वीडियो देख रहे हो मैं भी प्राइस थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है, बट अभी अच्छे लेवल्स होल्ड करने की पूरी कोशिश है और अच्छे लेवल्स अगर होल्ड करता है तो फिर और फ्यूचर में अच्छा पैसा भी बना के देने का दम ये रखता है। अब अगर Fundamentals की बात की जाए कंपनी की तो लगभग पचपन हजार करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस अराउंड 60 या हम कह सकते हैं 65 से 70 की रेंज के बीच में आप पकड़ के चलिए। बावन वीक हाई अगर देखें तो 169 का है, बावन वीक लो की अगर बात करें तो लगभग पचास रुपए का देखने को मिलता है। स्टॉक का पी 115 का है जो थोड़ा सा अब करेक्ट हो गया होगा, क्योंकि जब भी स्टॉक गिरावट दिखाता है तो जो स्टॉक का पी काफ़ी ऊपर होता है वो करेक्शन दिखा देता है या फिर एडजस्ट हो जाता है। तो अभी जिस समय वीडियो आप देख रहे हो यहाँ पर एक नया पी आपको देखने को मिल रहा होगा। बुक वैल्यू की बात करें तो पॉजिटिव में बुक वैल्यू है जो देखने को मिलती है इक्कीस रुपये। डिविडेंड कंपनी ऑफर नहीं करती। आरओसी अभी नेगेटिव है, आरओई अभी नेगेटिव है एंड फेस वैल्यू एक रुपये। आरओसी आरओई पॉजिटिव होने में टाइम लगेगा, मार्केट क्योंकि बहुत बुरे फेज से गुजरा है और अभी भी मार्केट में अच्छी तेजी नहीं है। साथ ही जो कंपनी का business था वो भी बहुत बुरी तरीके से पिटा था कोविड के बाद, अब थोड़ी सी रिकवरी मोड में आना स्टार्ट हुआ है, तो थोड़े से समय रहते ये चीज़ें भी आपको पॉजिटिव साइड पे देखने को मिल जाएंगी। अब अगर कंपनी के Annual Results Overview की बात करें तो यहाँ पर प्रॉफिट ग्रोथ एक साल में तिरसठ परसेंट है, बट वहीं अगर हम तीन साल पे जाएं तो तीन सौ दस परसेंट नेगेटिव देखने को मिलती है और पाँच साल में दो सौ दो परसेंट नेगेटिव देखने को मिलती है। यानी पिछले एक साल से business में इंप्रूवमेंट आई है, बट पिछले तीन साल और पाँच साल से देखें तो थोड़ी सी वीकनेस थी। अब सेल्स ग्रोथ की अगर बात की जाए तो सेल्स ग्रोथ पिछले एक साल में लगभग छब्बीस परसेंट से ज़्यादा कम होती हुई देखने को मिली है, जो कि पिछले तीन सालों में छियासठ परसेंट बढ़ी थी और पिछले पाँच सालों में भी छियासठ परसेंट की तेजी इसमें देखने को मिली थी। यानी सेल्स ग्रोथ थोड़ा सा अभी वीक हुआ है, सेल्स ग्रोथ इंप्रूव होना चाहिए तो प्रॉफिट ग्रोथ अपने आप इंप्रूव हो जाएगा और ये दोनों चीज़ इंप्रूव हो गई तो फिर हमको आरओसीई और आरओई में भी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। करंटली आरओसीई की बात करें, नेगेटिव में लास्ट ईयर का 19%, पिछले तीन सालों का चौंसठ परसेंट से ज़्यादा नेगेटिव है और पिछले पाँच सालों में अट्ठावन परसेंट से ज़्यादा नेगेटिव देखने को मिलता है। तो बट वहीं अगर आप एक चीज़ देखो, पाँच साल में कॉन्टिन्यूसली अट्ठावन परसेंट नेगेटिव था तो वो अब घटकर सिर्फ उन्नीस परसेंट पर आ चुका है। तो आरओसी बहुत जल्द पॉजिटिव भी होता हुआ देखने को मिलेगा, इसमें कोई बहुत ज़्यादा हैरानी भरी बात नहीं है। आरओई की अगर बात करें तो उसको भी लगभग सेम पैटर्न फॉलो कर रहा है जो आरओसी ने फॉलो किया। पिछले एक साल में तेईस परसेंट के आसपास नेगेटिव है, पिछले तीन साल में अस्सी परसेंट के आसपास नेगेटिव है और पिछले पाँच साल में बयासी परसेंट से ज़्यादा नेगेटिविटी यहाँ देखने को मिलती है। तो सेम पैटर्न जो आरओसी का है वही आरओई ने भी फॉलो किया है। इन दोनों चीज़ों को इम्प्रूव होने में अभी टाइम लगेगा, एटलीस्ट एक से दो साल का टाइम आप पकड़ के चलिए, तब इस स्टॉक में आपको अच्छी तेजी, अच्छी रिकवरी भी देखने को मिल सकती है और ये बड़े लेवल्स बनाता हुआ भी आपको देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके अप्रिशिएट कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना, ताकि और भी जो वीडियोस मैं पोस्ट करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। एंड अगर आपको किसी एक स्टॉक के ऊपर डेडिकेटेड fundamental analysis वीडियो चाहिए तो कमेंट करके उस स्टॉक का नाम बताइए, या फिर कोई स्टडी पर्पज से आपको कंटेंट चाहिए, जो चीज़ आपको समझ में नहीं आती उसको आप समझना चाहते हो, कुछ जानना चाहते हो, तो उसके लिए भी मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। मैं जल्द से जल्द उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा।